Hello students, trick and concept channel में आपका है स्वागत। और आज हम देखेंगे जनरेशन ऑफ Computer के बारे में। तो आज का जो हमारा ट्रिक या कॉन्सेप्ट होगा वो होगा जनरेशन ऑफ Computer के बारे में। क्लियर? जनरेशन ऑफ Computer, जिसको अगर हम हिंदी में लिखते हैं तो ये होता है हमारा Computer की पीढ़ी। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Computer की पीढ़ी के बारे में, जो छोटा सा कॉन्सेप्ट होगा जिसमें पूरी की पूरी पांचों पीढ़ी आपकी आज कंप्लीट हो जाएगी। तो जब भी बात होती है Computer के जनरेशन के बारे में या Computer की पीढ़ी के बारे में, तो अब जो आपको एक छोटे से लैपटॉप के रूप में Computer दिखते हैं कि बैग में डाला और चल दिए, तो पहले ऐसा नहीं होता था। पहले Computer बड़े साइज़ के होते थे, एक रूम जितना बड़ा होता था। तो कैसे धीरे धीरे पीढ़ी आगे आगे बढ़ती गई और Computer का साइज़ छोटा होता गया। तो जो मेन पॉइंट होगा सिर्फ उस पर फोकस करेंगे। Computer की जनरेशन की बात करती हूँ तो फर्स्ट जनरेशन आती है, उसके बाद आप लिखोगे सेकंड जनरेशन, फिर आएगी थर्ड जनरेशन, फिर फोर्थ जनरेशन और एट लास्ट हम फिफ्थ जनरेशन की तक जाएंगे। और इन्हीं जनरेशन से रिलेटेड आपके क्वेश्चन आते हैं। जनरेशन हो जाएगा इंग्लिश में और अगर मैं इसको हिंदी में लिखती हूँ तो ये हो जाएगी पीढ़ी। क्लियर? Computer की पीढ़ी या Computer का जनरेशन। अब यहाँ पर हम बात करेंगे एक एक जनरेशन की, एक एक पीढ़ी की, उससे इंपॉर्टेंट पॉइंट की या उससे रिलेटेड आने वाले क्वेश्चन की। देखिए, फर्स्ट जनरेशन में या पहली पीढ़ी के अंदर Computer क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को चलाने के लिए कोई एक ऐसी मशीन होनी ज़रूरी है जो कि विद्युत का प्रवाह करे, जो कि इलेक्ट्रिक करंट को या वोल्टेज को बहा सके। तो यहाँ पे अगर बात करती हूँ फर्स्ट जनरेशन में, तो यहाँ पे वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल होता है। फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पे आप याद करेंगे फर्स्ट जनरेशन को वैक्यूम ट्यूब से। सबसे पहले ट्यूब का इस्तेमाल होगा जो कि एक बल्ब जैसी थी और इसी से इलेक्ट्रिसिटी को Computer के अंदर मतलब ले जाया जाता था। सेकेंड जनरेशन के अंदर इलेक्ट्रिसिटी को ही प्रवाह करने के लिए, विद्युत को और वोल्टेज को बना के रखने के लिए, तो दूसरी जनरेशन में आता है ट्रांजिस्टर। दूसरे जनरेशन में ट्रांजिस्टर को क्या किया गया, तो दूसरी जनरेशन में ट्रांजिस्टर को यहाँ पर इन्वेंट किया गया। तो याद रखिएगा second generation equals to transistor. Transistor भी क्या काम करते थे, तो इसमें छोटी छोटी चिप थी जिसका काम था विद्युत का प्रवाह करना। थर्ड जनरेशन में क्या आता है, तो अब यहाँ पर आईसी चिप बन जाती है। आईसी का मतलब होता है इंटीग्रेटेड सर्किट चिप। ये होगी आपकी कौन सी, तो याद रखिएगा इंटीग्रेटेड सर्किट चिप यहाँ पर बन जाती है और ये चिप का काम होता है विद्युत को प्रवाह करने का। तो इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी जो कि सिलिकॉन की बनी होती है, ये भी पूछा जाता है, ये आपकी सिलिकॉन की बनी हुई चिप होती है, सिलिकॉन जर्मेनियम सेमीकंडक्टर।
फिर आते हैं हम फोर्थ जनरेशन में या फिर चौथी पीढ़ी में। तो Computer की फोर्थ जनरेशन या चौथी पीढ़ी में सेम काम के लिए, विद्युत के प्रवाह के लिए इस्तेमाल होता है माइक्रो प्रोसेसर का, ठीक है। तो फोर्थ में आपका आ जाता है माइक्रो प्रोसेसर, और ये भी क्वेश्चन बन जाएगा कि पहला माइक्रो प्रोसेसर चिप कौन सा था। तो पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाने वाली कंपनी थी इंटेल। इंटेल 4004, ये पहला माइक्रो प्रोसेसर चिप था। ये भी विद्युत के प्रवाह के लिए ही इस्तेमाल होता था। आता है पांचवी पीढ़ी लेटेस्ट जो कि अब चल रही है, इसके अंदर आपकी ULSI आया है। ULSI का मतलब ultra large scale integrated circuit, ultra large scale integrated circuit, ठीक है। तो इसमें इस्तेमाल होता है ULSI का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, जैसे ह्यूमन की तरह या इंसान की तरह सोचने समझने की पूरी शक्ति हो, सोचने समझने की एक ऐसी तकनीक जो कि बिल्कुल इंसानी दिमाग की तरह सोचे, तो यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ultra violet scale integration circuit का इस्तेमाल होता है फिफ्थ जनरेशन में। यहाँ पर AI का भी इस्तेमाल होता है, अल्ट्रा लार्ज का भी इस्तेमाल होता है। तो याद रखिए, पहले वैक्यूम ट्यूब, सेकंड नंबर पे ट्रांजिस्टर, थर्ड पे IC, फोर्थ पे माइक्रो प्रोसेसर और फिफ्थ पे ULSI। एक यहाँ पे आता है माइक्रो प्रोसेसर के साथ VLSI, याद रखना वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेटेड। तो यहाँ पर ट्रिक बनती है भाई, स्टार्ट करेंगे हम तो ये आ जाएगा VTIMU, ठीक है, VTIMU। तो इसको याद रखेंगे हम वटीमू से, ठीक है, वटीमू। तो वटीमू याद रखिए, जब भी बात करेंगे हम जनरेशन की तो जनरेशन इक्वल टू वटीमू। वैक्यूम ट्यूब, टी से ट्रांजिस्टर, आई से आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट और एम से माइक्रो प्रोसेसर, यू से ultra scale, ultra large scale integration circuit. तो आज का टॉपिक बस यहीं तक, मिलती है नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you so much.